हेलो एवरीवन, चलिए आज बनाएँगे होली स्पेशल mawa ki gujiya, जो बहुत ही खस्ता बनके तैयार होगी और बहुत ही टेस्टी बनेगी। तो चलिए देर किस बात की, बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर देखिए, सबसे पहले हमने यहाँ पर गैस पर रखा है पैन और इसको बिल्कुल लो फ्लेम पर रखेंगे और इस तरह से मावा लिया है मैंने खोया और उसको क्रम्बल करके डाल दिया। तो ये थोड़ा सा जमा हुआ है, अभी बाज़ार का है। तो इसको हमें इस तरह से क्रम्बल करना है और इस तरह से स्पैचुला से चलाते हुए इस तरह से तोड़ लेना है। तो बिल्कुल फ्लेम लो रखनी है और लो फ्लेम पर ही हम इसको भूनेंगे। तो इस तरह से ये थोड़ा देर में लिक्विड लिक्विड सा होने लग जाएगा और इस तरह से इसका कलर हमें चेंज कर लेना है। लगभग 10 से 12 मिनट लग जाएँगे इसको भूनने में। तो देखिए बहुत अच्छा सा कलर आ गया है। तो अब हम क्या करेंगे, इसको एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब हमें इसे ठंडा करना है तो इसको एक प्लेट में हम इस तरह से निकाल के रख लेंगे। तो चलिए इसको हमने निकाल लिया है प्लेट में और ठंडा होने के लिए हम रख देते हैं। तो देखिए थोड़ी देर के लिए रख दिया था ठंडा होने के लिए। उसके बाद देखिए इस तरह से जम जाता है। तो इसके बाद हम इसको स्पून से इस तरह से क्रम्बल कर लेंगे। और उसके बाद यहाँ पर हमने थोड़े से काजू, बादाम, चिरौंजी, किशमिश और थोड़े से सूखे नारियल किसके लिए हैं। और यहाँ पर हमने डाला है चीनी डाला है, लगभग चार से पाँच बड़े चम्मच हमने चीनी डाला है, पीस कर डाला है ग्राइंड करके, और आधा चम्मच हमने इलायची का पाउडर डाला है। तो इस तरह से हमें अब अच्छे से इन सबको मिला लेना है। तो देखिए हमने मिला लिया है और अब फिलिंग बन के तैयार हो गई है। तो इसको अब हम साइड में रखेंगे। अब हम मैदा गूंद लेंगे। तो यहाँ पे मैंने डेढ़ कप मैदा लिया है और उसमें हम डालेंगे लगभग चार चम्मच मैंने घी डाला है। तो देसी घी है ये, थोड़ा सा जमा हुआ है, आप पिघला लीजिएगा। और इस तरह से डाल के अब हमें इसको अच्छे से मिक्स करना है। तो मोयन देना है तो मोयन अच्छे से देंगे और घी का मोयन देंगे तो खुशखुशी बनेगी, बहुत ही खस्ता बन के गुजिया हमारी तैयार होगी। तो मोयन अच्छे से लग जाए तो इस तरह से हमें दोनों हाथों को लगा करके इस तरह से रब करना है, जिससे मैदे के कड़कड़ में मोयन चला जाए। तो मोदे मोयन अच्छा लगा है ये कैसे पता करेंगे, इस तरह से मुट्ठी बना के देखेंगे और हमारी मुट्ठी बन जाएगी तो हमारा मोयन बहुत अच्छे से लगा हुआ है। तो मुट्ठी हमारी बन रही है तो बहुत अच्छे से मोयन लग के तैयार हो गया है। अब हम पानी स्प्रिंकल करते जाएँगे और इस तरह से इसका हार्ड डो तैयार करेंगे। तो डो बिल्कुल सॉफ्ट नहीं होना चाहिए, हमें हार्ड डो बनाना है। इस तरह से देखिए मैंने कितना हार्ड बनाया है। तो इससे गुजिया हमारी बहुत खस्ता बन के तैयार होगी। अगर हमारा सॉफ्ट डो हो जाएगा तो वो गुजिया हमारी इतना खस्तापन नहीं आएगा। तो इस तरह से हमें इसको 10 से 15 मिनट के लिए लगा के आटा रख देना है। उसके बाद हमें इसको फिर से नीट कर लेना है।
और इस तरह से एक बार नीट करने के बाद हम क्या करेंगे, इसमें से हमें अब पेड़े कट करने हैं। तो मैंने थोड़ा सा पोर्शन लिया है और उसको इस तरह से लॉक बनाते हुए और नाइफ़ लेंगे। अब नाइफ़ से एक बराबर के हम इसमें से इस तरह से पेड़े कट कर लेंगे। तो आप चाहें तो हाथ से भी तोड़ सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे नाइफ़ का यूज़ किया है। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से मैंने सभी पेड़ों को इस तरह से गोल करके रख लिया है। अब हम क्या करेंगे, सब पेड़े हटा करके और एक पेड़ा लेंगे। अब हम इसकी पूड़ी बेलनी है। तो हमें हल्के हाथों से इसकी पूड़ी बेलनी है। तो बहुत ही हमें पतली बनानी है, बहुत ज़्यादा मोटी नहीं रखेंगे, नहीं तो गुजिया हमारी बहुत ज़्यादा मोटी हो जाएगी। और हमें देखिए इस तरह से हमें पतली पूड़ी बनानी है। तो छोटी सी एक पूड़ी बना लेंगे, उसके बीच में हमें फिलिंग रखनी है इस तरह से। तो बिना सांचे के मैं बना के दिखा रही हूँ इस समय। तो एक से डेढ़ चम्मच मैंने फिलिंग रख ली है। उसके बाद मैंने यहाँ पर पानी लगा दिया उसके साइड्स पर और इस तरह से हम इसको एक दूसरा वाला हिस्सा उठा करके उस पर चिपका देंगे। तो इस तरह से हमें बहुत अच्छे से दबाते हुए चिपका देना है जिससे हमारी गुजिया खुले नहीं। तो देखिए मैंने यहाँ पे बहुत अच्छे से दबा दिया है। अब हम क्या करेंगे, इसको हाथ से ही बनाने के लिए इस तरह से पिंच करते जाएंगे और फोल्ड करते जाएंगे। तो देखिए वीडियो में जिस तरह दिखा रही हूँ, तो ये एक साइड से पिंच करते जाएंगे और फोल्ड करते जाएंगे, पिंच करते जाएंगे और फोल्ड करते जाएंगे। तो इसी तरह हमें पूरी गुजिया को इसी तरह से लॉक कर लेना है और एक डिज़ाइन अच्छा सा बन के तैयार हो जाएगा बिना सांचे के। तो थोड़ी सी प्रैक्टिस से आप बहुत अच्छे से कर सकते हैं। तो इस तरह से हमें बना के गुजिया तैयार कर लेना। तो देखिए बिना सांचे के मैंने एक डिज़ाइन दे दिया है। अब मैं क्या करूँगी, दूसरी गुजिया बना के दिखाऊँगी। दूसरी तरह का बना के दिखाती हूँ। तो यहाँ पर मैंने दूसरी पूड़ी बेल ली है और बीच में फिलिंग रखी है एक से डेढ़ चम्मच और इसके साइड्स पे पानी लगा लिया है थोड़ा सा और इसको अब हम उठा करके इस तरह से फिर से हमें चिपका देना है। तो इस तरह से हमें अच्छे से फिर लॉक कर देना है, एकदम चिपका देना है। तो अब हम क्या करेंगे, इसको एक डिज़ाइन देने के लिए यहाँ पे मैंने फोक लिया है, उससे हम इसके साइड्स पर इस तरह से दबाते हुए चारों तरफ से दबा देंगे तो एक डिज़ाइन हमारा ये बनके तैयार हो जाएगा। ये भी बिना सांचे के बनके तैयार हो जाएगी। तो आपके पास सांचा नहीं है तो आप इस तरह से ये दो तरह मैंने बना बताए हैं, इस तरह से आप बना के तैयार कर सकते हैं। तो अब देखिए मैंने यहाँ सांचा लिया है, तो सांचे से बना के मैं दिखा रही हूँ। तो मैंने यहाँ पर सांचे पे रखा एक पूड़ी बेल करके और उसके बीच में हमने यहाँ पर रख दिया, एक साइड पे हम रखेंगे फिलिंग, एक से डेढ़ चम्मच यहाँ भी हमने फिलिंग रख दी और साइड्स पे हमने पानी लगा दिया और उसके बाद हम इसको इस तरह से बंद कर देंगे और उसके साइड से हम मैदा जो बाकी बचा हुआ है उसको हम हटा देंगे। तो उसको अच्छे से दबा देंगे जिससे हमारी गुजिया अच्छे से चिपक जाए। तो देखिए यहाँ पर अच्छे से गुजिया बन के तैयार हो गई है। इसी तरह से हम सभी गुजिया को अब हम रेडी कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने थोड़ी गुजिया बना ली है तो अब हम तल के दिखाते हैं। तो यहाँ पर मैंने कढ़ाई रखी है, उसमें ऑयल डाला हुआ है और ऑयल को बिल्कुल लो फ्लेम पर रखेंगे। बहुत ज़्यादा फ्लेम उसका तेज़ नहीं होना चाहिए, लो फ्लेम पर अब हमें गुजिया डालनी है और इस तरह से हमें डालते हुए हमें देखिए अब एक साइड से हो गई, तब हम इसको पलट देंगे। तो फ्लेम बिल्कुल लो रखेंगे तो हमारे ज़्यादा बबल्स भी नहीं उठेंगे गुजिया पर और बहुत ही अच्छे से बनके खस्ता गुजिया बनकर तैयार होगी बिल्कुल। और इस तरह से देखिए ये अच्छा सा कलर आ गया तो अब हमने इसको निकाल लिया है प्लेट में। तो सभी गुजिया को अब हम निकाल लेंगे। तो इसी तरह से लो फ्लेम पर ही हमें इसको फ्राई करना है और लास्ट में थोड़ी देर के लिए हमें इसको थोड़ा सा फ्लेम को बढ़ा देना है, जिससे अच्छा सा कलर आ जाएगा। और फिर देखिए हमने दूसरा बैच भी बिल्कुल फ्लेम जो लो थी और तेल हमारा हल्का गर्म था तभी हमने डाला है। तो अगर आपका तेल ज़्यादा गर्म हो तो उसको थोड़ी देर के लिए ठंडा कर लीजिएगा। तो इस तरह से मैंने दूसरा बैच भी डालकर इसको उलट पुलट कर अच्छे से इसका गोल्डन कलर ले आए हैं। तो देखिए कितनी बढ़िया गुजिया हमारी बन के तैयार हुई है। तो इसे भी हम निकाल लेते हैं, इस पर भी बहुत अच्छा सा कलर आ गया है। तो इनको भी हम निकाल लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए सभी गुजिया मैंने निकाल ली है और अब हमारी गुजिया हमारी बन के तैयार हो गई है। तो यहाँ पे करीब सत्रह अट्ठारह गुजिया हमारी उतने फिलिंग में बन के तैयार हुई है। तो देखिए बहुत अच्छे से बन गई है। तो ये देखिए मैं दिखा रही हूँ। तो इसको अब हम क्या करेंगे, आपको अभी तोड़ के दिखाते हैं। तो देखिए इसको मैं तोड़ के दिखा रही हूँ। ये देखिए कितनी खस्ता गुजिया बनी है, एकदम थोड़ा सा ही उसमें एकदम चूर चूर हो जा रही है। तो कोई भी जिस बच्चा भी हो तो उसको अच्छे से खा लेगा इसको, बिल्कुल भी हार्ड नहीं है और बहुत ही अच्छी टेस्टी बन के तैयार हुई। इसकी फिलिंग आप चेक कर सकते हैं, पूरी अंदर तक भरी हुई है। एक और मैं गुजिया तोड़ के दिखा रही हूँ। तो देखिए इसके अंदर तक फिलिंग भरी हुई है और बहुत ही टेस्टी बनी हुई है। तो इस तरह से आप बना के तैयार कर सकते हैं होली पर और सबको खुश कर सकते हैं। तो इस तरह से गुजिया बनाइए और रेसिपी पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो फिर मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।